नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का EKAAKSH TUTORIALS पर। मैं हूं गौरव। फ्रेंड्स, पीईटी की 24 अगस्त 2021 को होने वाली परीक्षा आज संपन्न हो गई है, अर्थात फर्स्ट शिफ्ट का जो एग्ज़ाम है वह संपन्न हो चुका है। आप जानते हैं कि दो शिफ्ट में एग्ज़ाम है, ठीक है, तो फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम पीईटी का संपन्न हो चुका है। और आप जानते हैं कि प्रश्न पुस्तिका जो है वह जमा हो गई है, ठीक है, प्रश्न पुस्तिका जमा हो गई है, वह नहीं मिली है। तो इसलिए इस वीडियो में हम मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस जो हैं फर्स्ट शिफ्ट के एग्ज़ाम के पीईटी के, उनके आंसर देखेंगे कि कौन सा आंसर जो है सही होगा। और यदि किसी प्रश्न के आंसर में कोई गलती हो, आपको लगता है कि इस प्रश्न का यह आंसर सही नहीं होगा, कुछ और आंसर होना चाहिए सही, तो आप कमेंट बॉक्स में सही आंसर बता सकते हैं। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि यूपीपीसीएस प्रीलिम्स की तैयारी के लिए, आर ओ आर ओ के एग्ज़ाम की तैयारी के लिए और सामान्य अध्ययन current affairs की तैयारी के लिए आप EKAAKSH TUTORIALS को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, एक प्रश्न पूछा गया था कि भारत के कितने राज्यों की सीमा नेपाल को स्पर्श करती है, तो इसका आंसर जो सही आंसर है वो होगा फाइव। उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम और उत्तराखंड राज्यों की सीमा नेपाल को स्पर्श करती है। एक प्रश्न यह पूछा गया था कि राजस्थान में खेतड़ी नामक स्थान किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है या किस धातु के लिए प्रसिद्ध है, आ, कुछ इसी तरह से प्रश्न पूछा गया था, तो इसका सही आंसर होगा तांबा। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए फ्रेंड्स, प्रश्न पत्र चूंकि इस परीक्षा में नहीं मिला है तो प्रश्न पुस्तिका ना मिलने की वजह से ऑप्शंस कौन सा सही होगा यह नहीं बता सकते इस समय, और इसीलिए आंसर क्या सही होगा ये आपको बताया जा रहा है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, एक क्वेश्चन था कि grand grand old man of India के नाम से किसको जाना जाता है, तो दादा भाई नौरोजी को जाना जाता है। ठीक है, grand old man of India के नाम से। अगला एक प्रश्न था कि चरक संहिता किससे संबंधित है या किस क्षेत्र से संबंधित है, तो इसका सही आंसर होगा चिकित्सा के क्षेत्र से संबंधित है। ठीक है, एक क्वेश्चन ये पूछा गया था कि बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था, तो इसका आंसर जो सही होगा वह है लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग्स। ओके, एक प्रश्न पूछा गया था कि प्रकाश वर्ष किसको मापने की इकाई है या प्रकाश वर्ष के द्वारा आ, किसको मापा जाता है। ठीक है, तो प्रकाश वर्ष जो है वो किसको मापने की इकाई है, प्रकाश द्वारा निर्वात में एक वर्ष में तय की गई दूरी, इसको जो है प्रकाश वर्ष में मापा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों एक क्वेश्चन कुछ इस तरह से पूछा गया था कि ब्लीचिंग पाउडर को किस रासायनिक नाम से जाना जाता है, तो इसका आंसर जो सही था वह है कैल्शियम हाइपोक्लोराइड। फिर एक प्रश्न कुछ इस तरह से पूछा गया था कि संतरे में कौन सा विटामिन पाया जाता है या प्रचुर मात्रा में कौन सा विटामिन पाया जाता है संतरे में, तो इसका आंसर होगा विटामिन सी। इसका आंसर है विटामिन सी। ओणम किस राज्य का उत्सव है या त्योहार है, एक प्रश्न इस तरह से भी पूछा गया था, तो इसका आंसर होगा केरल। ओके, फिर एक प्रश्न दोस्तों इस तरह से भी पूछा गया था कि 18 कैरेट सोना कितने प्रतिशत के बराबर होता है, तो इसका सही आंसर है 75%, पचहत्तर प्रतिशत। ओके, फिर एक प्रश्न कुछ इस तरह से पूछा गया था कि शिवाजी के समकालीन कौन से संत थे, तो उसमें ऑप्शंस दिए थे कुछ जैसे तुकाराम, नामदेव और अन्य ऑप्शंस भी थे, तो इसमें सही आंसर होगा तुकाराम। फिर सलाल परियोजना किस नदी पर है, एक प्रश्न यह भी था जो कि पूछा गया था, तो इसमें जो सही आंसर होगा वह है चिनाब नदी। चिनाब नदी पर यह परियोजना बनी हुई है। एक क्वेश्चन दोस्तों इस तरह से पूछा गया था कि सौ रुपए के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं, तो यह भी एक क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसका सही आंसर होगा आरबीआई गवर्नर। ऑप्शंस में आरबीआई गवर्नर के अतिरिक्त वित्त सचिव का भी ऑप्शन था, ऑप्शन था और इसके अतिरिक्त कुछ दो अन्य ऑप्शन भी थे, अन्य ऑप्शन भी थे, और जो सही आंसर होगा वह होगा आरबीआई गवर्नर इस क्वेश्चन का। ठीक है, फिर एक क्वेश्चन था कुछ इस तरह से पूछा गया था कि 1915-16 ईस्वी में किनके द्वारा दो होम रूल लीग की स्थापना की गई, तो दो होम रूल लीग की स्थापना की गई थी, एक बाल गंगाधर तिलक के द्वारा और एक होम रूल लीग की स्थापना की गई थी एनी बेसेंट के द्वारा। ठीक है, फिर फेमा का पूर्ण रूप अर्थात फुल फॉर्म पूछा गया था फेमा का, तो इसका जो फुल फॉर्म होता है वो होता है फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट। फिर एक प्रश्न कुछ इस तरह से पूछा गया था कि प्रथम एशियाई व्यक्ति कौन थे जिन्होंने नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया था, नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम एशियाई व्यक्ति कौन है, तो इसका आंसर है रविंद्रनाथ टैगोर। एक प्रश्न इस तरह से पूछा गया कि सूर्य के सर्वाधिक समीप या सबसे अधिक पास में कौन सा ग्रह है, नज़दीक कौन सा ग्रह है सूर्य के सबसे नज़दीक, तो इसका आंसर होता है बुध, बुध ग्रह। ठीक है, अगला प्रश्न है कि ठोस पदार्थों में विद्युत का प्रवाह किसके द्वारा होता है, एक प्रश्न इस तरह से भी पूछा गया था, तो इसका आंसर होगा मुक्त इलेक्ट्रॉन। मुक्त इलेक्ट्रॉन के कारण विद्युत का प्रवाह होता है ठोस पदार्थों में। फिर एक प्रश्न इस तरह से पूछा गया कि किस भारतीय क्रिकेटर को वीवो फोन निर्माता कंपनी का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है, तो इसका आंसर है विराट कोहली।
फिर इंडियन पॉलिटी से संबंधित एक प्रश्न पूछा गया कि भारत में लोकसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है, तो इसका आंसर होगा पाँच सौ बावन। अजंता एलोरा की गुफाएँ कहाँ हैं या कहाँ स्थित हैं, इस तरह से एक प्रश्न पूछा गया, तो इसमें जो ऑप्शन सही होगा वो होगा औरंगाबाद, महाराष्ट्र में। यदि राज्य का नाम दिया है तो महाराष्ट्र, और यदि शहर के नाम दिए तो उसमें औरंगाबाद जो है वो सही आंसर होगा, और ऑप्शन में जो है औरंगाबाद दिया हुआ था। ठीक है, अगला प्रश्न, एक क्वेश्चन पूछा गया था कि सुभाष चंद्र बोस के कांग्रेस के अध्यक्ष पद से इस्तीफे के बाद इस पद के लिए किसको उम्मीदवार बनाया गया या कौन इस पद के लिए जो है वो इस पद पर जो है वो कांग्रेस का अध्यक्ष जो है वो बनाया गया। ठीक है, सुभाष चंद्र बोस के बाद कांग्रेस का अध्यक्ष किसको बनाया गया, इस तरह से एक प्रश्न पूछा गया, तो इसका आंसर होगा पट्टाभी सीतारमैया। ओके, अगला प्रश्न है कोस्टा रिका की राजधानी का नाम, तो उसमें एक ऑप्शन था सैन जोस, तो ये सही आंसर होगा। ठीक है, फिर एक प्रश्न पूछा गया कि लक्षद्वीप की आधिकारिक भाषा क्या है, तो उसमें ऑप्शन में तमिल भी दिया था, मलयालम भी दिया था और दो अन्य ऑप्शन थे, तो इसमें आंसर इसका मलयालम होना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, यदि किसी प्रश्न के आंसर में कोई गलती हो तो कमेंट बॉक्स में आप सही आंसर बता सकते हैं। यदि आपके अनुसार कोई और आंसर सही है तो आप कमेंट बॉक्स में सही आंसर बता सकते हैं। फिर एक प्रश्न हिमालय अपवाह तंत्र की नदियों से संबंधित था, तो इसमें आंसर होगा गंगा और ब्रह्मपुत्र, ये दो नदियां हिमालय अपवाह तंत्र की नदियां हैं। ठीक है, फिर एक पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित प्रश्न था कि भारतीय संविधान में यह किसके अंतर्गत व्यवस्था की गई है पंचायती राज व्यवस्था की, तो ये राज्य के नीति निर्देशक तत्व तो उसमें एक ऑप्शन था, तो यही ऑप्शन सही होगा। फिर एक प्रश्न पूछा गया कि ई कैबिनेट व्यवस्था लागू करने वाला राज्य कौन सा है, तो इसका आंसर होगा हिमाचल प्रदेश। ओके, एक प्रश्न पूछा गया कि राष्ट्रीय हिंदी दिवस कब मनाया जाता है या हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, इस तरह से प्रश्न पूछा गया, तो इसमें ऑप्शन जो सही होगा वो होगा चौदह सितंबर। जो आंसर होगा इसका वो है चौदह सितंबर। ठीक है, तो फ्रेंड्स इस तरह से ये मेमोरी बेस्ड प्रश्न थे। पीईटी का जो एग्ज़ाम आज संपन्न हुआ है फर्स्ट शिफ्ट में 24 अगस्त 2021 को, तो इसके आंसर आप देख सकते हैं। और यदि किसी प्रश्न के आंसर में कोई गलती हो, आपको लगता है कि इस प्रश्न का आंसर कुछ और होना चाहिए, ये आंसर गलत है जो कि बताया गया है यहाँ पर, तो आप कमेंट बॉक्स में सही आंसर बता सकते हैं। और फ्रेंड्स RO ARO के एग्ज़ाम की तैयारी के लिए और सामान्य अध्ययन current affairs की तैयारी के लिए, यूपीपीसीएस प्रीलिम्स की तैयारी के लिए आप EKAAKSH TUTORIALS को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और पीईटी का एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितना हो सकता है, इसको हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। अभी इतना ही रहने देते हैं, तो फिर मिलते हैं हम अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।